Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे हरी मिर्च और करौंदे। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और दो मिनट में बन के तैयार हो जाते हैं। आप इसे पूरी, परांठे या किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं और बाहर सफ़र में भी ले जा सकते हैं। इसके लिए मैंने करौंदे लिए हैं, ये 200 ग्राम करौंदे हैं और मैंने इसे दो बार अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, जिससे इनके ऊपर से सारी मिट्टी हट जाए। और मैंने यहाँ 250 ग्राम हरी मिर्च ली है और इन्हें भी अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और अब हम करौंदों की कटिंग करेंगे। करौंदों को इस तरीके से हम बीच में से कट कर लेंगे दो भाग में, और बीच में अगर इनके बीज हैं तो उन्हें निकाल देंगे, लेकिन इस करौंदे में बीज नहीं है इसलिए मैंने इसके बीज नहीं निकाले। कई बार करौंदे में बीज आते हैं और कई बार नहीं आते, तो इन करौंदों में बीज नहीं है इसलिए मैंने इन्हें बीच में से ही ऐसे कट कर दिया है। अब हम मिर्च की कटिंग करेंगे। मिर्च के ऊपर वाले डंठल को हम इस तरीके से तोड़कर बीच में से कट लगा देंगे। मैंने यहाँ लंबी वाली मिर्च काटी है, आप चाहें तो गोल गोल भी काट सकते हैं। मैंने मिर्च के दो पार्ट किए हैं, इस तरीके से सारी मिर्चों की कटिंग कर लेंगे। यहाँ देखिए आप सारे करौंदे कट चुके हैं और मैंने हरी मिर्चों को भी काट लिया है। और करौंदों में बीज नहीं थे तो मैंने इस तरीके से दो पार्ट में काट लिया है। आप भी इस तरीके से कट करके रख लें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और फुल फ्लेम पर एक चम्मच तेल को गरम करेंगे। जब तेल गरम हो जाए तब हम उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, और जीरे के बाद अब हम उसमें ऐड करेंगे चौथाई चम्मच पीली सरसों। आप काली सरसों भी ले सकते हैं या राई भी ले सकते हैं। और इसके बाद ऐड करेंगे चौथाई चम्मच हींग। अब हम ऐड करेंगे कटे हुए करौंदे और हरी मिर्च। गैस फ्लेम को स्लो कर देंगे हरी मिर्च डालने से पहले, क्योंकि ये एकदम तेज़ से तड़कती है और हमारे ऊपर आकर हमें चोट पहुंचा सकती है। तो इसी तरीके से अब हम एक से दो मिनट के लिए मिर्च और करौंदों को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे स्लो गैस फ्लेम पर ही। एक दो मिनट इस तरह से फ्राई करने के बाद अब हम मिर्चों में ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच, जिससे मिर्चों का कलर अच्छा आए, ये तीखी नहीं होती। और साथ में ऐड करेंगे चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, और साथ में अब हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। करौंदों में नमक थोड़ा सा तेज़ ही डालते हैं तभी उसका टेस्ट आता है। अगर आप कम या ज़्यादा करना चाहें अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे तरह से अब हम मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद अब इन्हें दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। दो मिनट बाद आप देखेंगे कि मिर्च और करौंदे कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इन्हें आप देखिए चलाइए और देख सकते हैं कि ये पक चुके हैं। देखिए मिर्च और करौंदे पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता, ये दो मिनट में ही पककर तैयार हो जाते हैं और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। इन सबको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे और गैस फ्लेम को स्लो ही रखेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और कितने अच्छे तरीके से हमारे करौंदे पक गए हैं और बढ़िया भी दिख रहे हैं। आप ये रेसिपी जब मन करे तब बना सकते हैं, दो मिनट में ही तैयार हो जाएगी और आप सफ़र के लिए भी ले जा सकते हैं। इसे आप अचार की जगह भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप इनको एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही टेस्टी लगेंगे और ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा बनाने में। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लग रही हो, पसंद आई हो, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस बारिश के मौसम में एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। ये चटपटी और खट्टी बहुत ही अच्छी और टेस्टी इस करौंदे और हरी मिर्च की सब्ज़ी को आपको बहुत पसंद आएगी। एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिए। वैसे तो करौंदे और मिर्च कई तरीके से बनाए जाते हैं, लेकिन आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और आप हर बार इसे ही पसंद करेंगे।